चालू सप्ताह के दौरान धनिया की कीमतों में नरमी देखने को मिली है। हालांकि उत्पादक केंद्रों की मंडियों पर धनिया की आवक काफ़ी रह गई है, लेकिन हाजिर एवं निर्यात व्यापार कम होने के कारण कीमतों में गिरावट देखने को मिल रही है। मगर जानकारों का मानना है कि वर्तमान कीमतों में अब मंदे की संभावना नहीं है, क्योंकि उत्पादक राज्यों में पर्याप्त बारिश होने के कारण किसान खरीफ फसलों की बिजाई में व्यस्त हो गए हैं, जिस कारण मंडियों में धनिया की आवक आगामी दिनों में कम ही रहेगी। गत सप्ताह वायदा एवं हाजिर बाजार में धनिया के भाव में गिरावट देखने को मिली है। वायदा बाजार में जुलाई माह का धनिया नौ हजार तीन सौ बासठ रुपये खुलने के पश्चात सप्ताह के अंत में सात हजार दो सौ चार रुपये पर बंद हुआ है, जबकि अगस्त माह का धनिया सात हजार चार सौ साठ रुपये खुलने के पश्चात सप्ताहांत में सात हजार तीन सौ आठ रुपये पर बंद हुआ है। वायदा के मंदे समाचारों के कारण हाजिर बाजारों में धनिया की कीमतें 100 से 200 रुपये प्रति क्विंटल मंदे के साथ बोली गई, मगर फिलहाल घटे भावों पर व्यापार सीमित देखने को मिल रहा है। जानकारों का कहना है कि कुल उत्पादन का लगभग 80 से 85 प्रतिशत माल मंडियों में आ जाने के कारण मंडियों में धनिया की आवक घट गई है। माना जा रहे कि चालू सीजन के दौरान देश में धनिया का कुल उत्पादन एक से एक लाख दस हजार बोरी के आसपास होने के समाचार है। वर्तमान गुजरात की गोंडल मंडी में धनिया की आवक 4000 से 4500 बोरी, राजकोट 600 बोरी एवं जूनागढ़ में 250 बोरी की रह गई है, जबकि राजस्थान की प्रमुख मंडी रामगंज में आवक 2000 बोरी, कोटा 1000 बोरी एवं बारां में 800 से 1000 बोरी की हो रही है। मध्य प्रदेश की कुंभराज मंडी में दैनिक औसतन आवक 1200 से 1500 बोरी एवं गुना 2000 से 2500 बोरी के अलावा नीमच मंडी में 700 से 1000 बोरी की हो रही है। जानकारों का कहना है कि वर्तमान में धनिया के भाव अपने न्यूनतम स्तर पर बोले जा रहे हैं। वर्तमान भावों में मंदा संभव नहीं है, क्योंकि आगामी दिनों में मंडियों में आवक कम रहेगी। इसके अलावा बारिश का मौसम समाप्त हो जाने के पश्चात मसाला निर्यातकों के अलावा निर्यातकों की मांग भी बढ़ेगी, जिस कारण से आगामी दिनों में धनिया की कीमतों में 10 से 15 रुपए तेजी बनने के अनुमान लगाए जा रहे हैं। कारोबारियों का मानना है कि अगर धनिया की कीमतों में तेजी नहीं बनती है तो दूसरे वर्ष भी उत्पादक राज्यों में धनिया की बिजाई घट सकती है। उत्पादक केंद्रों पर धनिया की बिजाई का कार्य अवश्य ही प्रभावित होगा। वही उत्पादक केंद्रों पर धनिया की बिजाई का कार्य अक्टूबर नवंबर माह में शुरू हो जाता है। धनिया का उत्पादन गुजरात, मध्य प्रदेश एवं राजस्थान में होता है। प्राप्त जानकारी के अनुसार वर्ष 2023 में देश में धनिया की बिजाई लगभग 5 लाख हेक्टेयर पर की गई थी, जो कि वर्ष 2024 में घटकर तीन लाख साठ हजार से तीन लाख सत्तर हजार हेक्टेयर पर आ गई है।
गत सीजन में धनिया की कीमतें मंदी होने के कारण वर्ष 2023 से 24 के दौरान धनिया का रिकॉर्ड निर्यात किया गया। मसाला द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2023 से 24 अप्रैल से मार्च के दौरान धनिया का निर्यात एक शून्य सात छः दो चार टन का हुआ, जबकि 2022 से 23 में निर्यात चौवन हजार चार सौ इक्यासी टन एवं वर्ष 2021 से 22 में अड़तालीस हजार छः सौ छप्पन टन का निर्यात किया गया था। चालू वित्त वर्ष 2024 से 25 के प्रथम माह अप्रैल में धनिया का निर्यात बुरी तरह से प्रभावित हुआ और गत अप्रैल के मुकाबले निर्यात या प्रतिशत घट गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार अप्रैल 2023 में धनिया का निर्यात ग्यारह हजार चार सौ छियासी दशमलव छह टन का हुआ था, जो कि अप्रैल 2024 में घटकर केवल छह हजार चौवन दशमलव चार नौ टन का रह गया। Bureau report, Market Times TV.